कही अनकही बाते शुरू करते हैं लेकर प्रभु का नाम दोसर जैसे कि आप सबको पता है कि आज वुमेंस टे है तो आज वुमेंस टे के उपर मैंने आपके लिए एक स्पेशल वीडियो रिकॉर्ड किया है आज मैं आपको बताऊंगी महीला क्रांतिक कारियों के बारे में जिनका नाम इतिहास में दर्ज नहीं है लेकिन जिन्होंने आजादी के लड़ाई में खुद का बलिदान दे दिया जी हाँ आज मैं आपको ऐसी ही कुछ महिलाओ के बारे में बताऊंगी साल 1920 के आसपास का समय वह था जब क्रांतिकारी आंदोलों में छात्र छात्राओं की सक्रियता बढ़ रही थी खासकर की बंगाल में जहां सिर्फ लड़के नहीं बल्कि युवा लड़कया भी एक सीमा को पार करके आजादी की लड़ाई में कूद पड़ी थी अंग्रीजी सरकार की खिलाग परदर्शन करना, धरने देना, सोतंतिता जनानियों को गुप संदेश पहुचाना और यहां तक कि उनके लिए हतियार इखटे करना करके पहुचाना ये सब काम भारत की बेटिया निर्भिक होकर कर रही थी हर विद्यारती किसी न किसी क्रांतिकारी दल से जोड़ा था और ब्रिटिश अफसरों को मार गिराने के लिए ततपर था 21 साल की बीनादास ने जब बंगाल की गवर्नरस टेमले जैक्सन पर भरी सबा में गोलिया चलाई तो इस घटना ने पूरे देश को हिला कर रख दिया इस लड़की के साहस ने ना सिर्फ अंग्रेजों की दिलों में डर भरा बलकि स्त्रियों के प्रती भारतियों की रूडिवादी सोच को भी चुनौती दी बीना दास की ही तरह और भी न जाने कितनी ही बेटिया थी भारत की जिन्होंने अजादी के संगराम में अपनी जान की बाजी लगाई कारावास की यात्मनाय सहने से लेकर सीने पर गोली खाने तक किसी भी अंजाम से वे पीछे नहीं हटी भारतिक क्रांतिकारी विरांगनाय किताब में रामपार सिंग और विम्ला देवी ने लिखा है कि यह वह दौर था जब अंग्रेजी अफसर बंगाल में अपनी पोस्टिंग होने से डरने लगे थे कई अफसरों ने अपना तबारला कराने के लिए सिफारिशे की क्योंकि उन्हें डर था कि यहां कोई भी विध्यार्ति उन्हें कभी भी गोलियों से भून सकता है हमारी तिहास की कमी यह है कि ब्रिटी सरकार को जड़ से उखार पेकने की नीव जिन लोगों ने रखी उन में से सिर्फ कुछ लोगों को ही सही पहचान मिल पाई अन्य क्रांतिकारी और विशेशकर महीला क्रांतिकारियों के नाम आज भी तिहास के पन्नों से नदारद है ऐसा ही एक नाम और है वनलता दास गुपता बहुत ही कम जानकारी उपलब्ध है इस विरांगना के बारे में कुछ तत्यों के मताबित उनका जनम साल 1915 में विक्रमपूर जो अपकी ढाका में है में हुआ था वनलता को बच्पन से ही सास की बिमारी थी लेकिन उनकी बिमारी कभी भी उनकी दाश्ट्रे प्रेम के बीच ना आ सकी वनलता पड़ाई के साथ साथ खेल कूद और बाकी सारी चीजों में भी व्यस्त रहती थी उनकी बिमारी की वज़े से उनके माता पिता नहीं चाहते थे कि वे गर से बाहर जाए लेकिन बच्पन से ही सेनानियों की गाता सुनने वाली वनलता का मन था कि वे अभी अन्य चा का हिस्सा बन गई अन्य चात्रों की तरह वह भी जरूरी सुचनाय और गुप संदेश सेनानियों तक पहुचाती उन्होंने रिवॉल्वर चलाना भी सीखा और उनके पास खुद की एक रिवॉल्वर रहती थी बताया जाता है कि होस्टल में अपना रिवॉल्वर अपनी दोस्त जोती कणा दत के कमरे में छुपाका रखती थी एक बार होस्टल में चोरी हुई और सभी छात्रों के कमरे की तलाशी ली गई जोती कणा के कमरे से रिवॉल्वर बरामद हुई तो उनकी तुरन सूचना ब्रिटिश पुलिस को मिली कड़ी पूचताच के दोरान उन इतिश अफसरों की नजर में आ चुका था वे उन्हें हर गतिविती पर नजया रख रहे थे जोती कणा को हत्यार रखने के जुरम में चार साल की सजा हुई वनलता पर कोई आरोप नहीं था लेकिन फिर भी अंग्रेजों ने उन्हें तीन साल की कारावस की सजा दी खरकप बाइया और ढंका खाना ना मिलने के कारण वनलता की तवीर खराब होने लगी उनकी विमारी के चलते उन्हें रिहाद किया लेकिन उन्हें घर में नजर बन करके रखा गया अंग्रेज उन पर कड़ी नज़र रखते कहीवे कांतिकारी सो तो नहीं मिल रही हैं जिस वज़े से उन्हें घर पर भी उची स्वास्ते नहीं मिल रहा था वनलता का स्वास्त दिन पर दिन गिरता ही जा रहा था और फिर साल 1936 में मात्र 21 साल की उमर में उनकी मृत्ती हो गई वनलता चाती तो अराम से घर में रहते हुए एक अच्छी जिंदी की गुजार सकती थी लेकिन उन्होंने राष्ट प्रेम को खुझ से पहले रखा और अपनी विमारी के बावजूत कांतिकारी करती वीडियों में भाग लेती रही यह उनके जैसे वीर और विरांगनाव क का बलिदान ही है जो आज हम आजाद भारत में सांस ले रहे हैं वनलतादास कुपता की तरह बहुत से ऐसे गुमनाम नायक नायका है जिनकी तस्वीर तर उपलब नहीं है तो दोस्तों यह थी कुछ का अंतिकारी महिला जिनका नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज नहीं है ल देखते रहेंगे मेरे साथ कही अंड कही बाते लाइक शेर एंड सब्सक्राइब टू मैं चानल थैंक यू